हलो स्टुडेंट्स, स्वागत करता हूँ आप सबको आपके अपने यूट्यूब चैनल सिख्छड अकैडमी पर आज के इस वीडियो में हम स्टैंडर्ड यहाँ पर फोर्थ का सॉल्व करने वाले हैं से 1, that means semester 1 की एक्जाम का question top पर का model question paper ठीक है, model question paper यहाँ पर solve करेंगे, जैसा कि आप लोग जानते हो जो आपका A7 की एक्जाम हो 40 marks की एक्जाम होने वाली है, जिसके अंदर syllabus जो है chapter 1-7 आने वाले हैं timing आपका यहाँ पर two hours का given है, दो गंटे की एक्जाम होगी आपकी, ठीक है, तो आप online as well as offline दे सकते हो एक्जाम, तो यहाँ पर सबसे बोला गया है, brick has यहाँ पर faces, brick के पास कितना faces होता है, आप brick देखे होगे यहाँ तो brick has total यहाँ पर six faces, इस तरह से होता है, ठीक है, तो आप एक उपर नीचे दोनों side, उधर side, तो total six faces, one kilometer is equal to dash meters, यहाँ पर आपको देखना है, इसको solve करते हैं, one kilometer में 1000 यहाँ पर meters होते हैं, ओके student, तो अगर अभी आप चैनल पर नए हो या फिर अभी तक आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया, प्लीज फर्स अफर सब्स लिटर में 1000 ml, यहाँ पर होता है, उस इक हम बोलते है, milliliter, next है, 28 days में कितना week होता है, तो आपको पता है, यहाँ पर seven days में one week, तो 28 में कितना, that means four weeks, यहाँ आपका हो गया fourth number का question, eight number, जो पहला आपको fill in the blanks है, वो eight marks का है, तो यहाँ पर four हमने solve कर लिया, fifth number बोला है, if the present age of Jatin is 12 years, 12 years है, present age Jatin का, ठीक है, अब देन, before four years, उसकी age कितनी रहे गए होगी, तो four minus कर दो, eight years, answer आपका यहाँ पर eight, next है आपका जो question है, यहाँ पर six number का, question number six में बोला गया है, it takes two hours to reach महसाना from अमदाबाद, अमदाबाद से क्या करना है, इनको महसाना जाना है, if we leave 3.30, यहाँ पर, 3.30 पर हम यहाँ पर, 3.30 पर leave करते हैं, in the afternoon, then बोला है, we will reach at 10 hour item महसाना, दो घंटा लगता है, तो 3.30 पर, आप यहाँ पर, निकल रहे हो, तो इसकी वे टू आवर्स 30, चलिए यहाँ पर आगे, the shape of matchbox, matchbox का shape यहाँ पर किस तरह से होता है, तो matchbox का shape यहाँ पर cuboid होता है, अगर हम 3D डाइग्राम में बोले, तो 3D डाइग्राम में, cuboid, next है, 300 multiply by dash, ठीक है, यहाँ पर is equal to 1500, 300 में क्या multiply करोगे, तो 15 आएगा, तो आपको पता है, 5 से multiply कर दो, तो 5 3, जब 1500 हो गया, देन बोला गया है, 6 note of rupees 1200, देखो यहाँ पर 6 note आपको 1200, 6 to 1200 हो, यहाँ पर rupees आ जाएगा, ठीक है, 1200 के notes हो जाएंगे, next है मारे पास, question number 2 का A, इसमें बोला गया है, which of the given pictures are, यहाँ पर figure of brick, कौन सा brick का figure है, यहाँ पर आपको tick करना है, तो A आपका brick का figure है, इसको tick कर देना है, second D वाला, and A, E वाला, यह तीनों क्या है, brick के figure, इसको tick करना है, बाकी को नहीं करना है, तो यह आपका question हो गया, next इसके अंदर B वाला जो question दिया गया है, उसको देख लेते हैं, क्या बोला गया है, question B में आपसे बोला गया है, how many days, write, कितने days होते है आपको यहाँ पर write करना है, तो देख सकते हैं, यहाँ पर 25, 2018 से 24, 6, 2018, तो 25, that means अपका में का महिना होगा, में के बाद में का आपका 31 होता है, ठीके, तो जून में भी आपका यहाँ पर, तो में में, that means 20 से, 20 से 31, that means 11 days इसमें हो गया, 24 days इसमें हो गया, तो इन दोनों को add कर देना है, तो यहाँ पर आपका आजाएगा, add कर दो दोनों को, तो 5, 35, तो total आपका अंसर आजाएगा, यहाँ पर 35 days, next है आपका यहाँ पर 15 to 2018, तो यहाँ पर आपका यह 28 days का होता है, February, तो 15 date हो गया, तो 15 यहाँ पर 15 के बाद आप क्या करोगे, 15 से यहाँ पर 20, that means आ बाकी के days आपके 8 days हो, 8 and 6 कितने हो गए, यहाँ पर 14, और इसके अंदर 17 days, इन दोनों को add कर दो 17, 14, 7, 4, 11, 1, 1, 2 and 3, 31 days आपका आजाएगा, इसके अंदर 31 days, और इसके अंदर जो बने बताया था, तो यह हो गया, C वाला question देखते हैं इसके अंदर, बोला गया, draw the hour hand and minute hand in the dial of the clock, यहाँ पर dial of the clock में हमें hour and minute, तो देख सकते हो, यहाँ पर छोटी वाली 6, 45 हो रहा है, that means छोटी वाली जो सुई हो, 6 and 7 के थोड़ा सा, 7 के पहले रहेगी थोड़ा सा, तो इस तरह से 7 के थोड़ा सा पहले, बड़ी वाली जो सुई है, वो 45 पे, ऐसे 9 पे रहेगी, ठीके तो यहाँ पर इससे ड्रो कर सकते हो, then second है 11, 35, तो आपको 11 के थोड़ा, that means 11 के असपास ही रहना है, चोटी वाली सुई and बड़ी वाली जो सुई है, तो यहाँ पर 7 पे आ जाएगा, तो यह 35 हो जाएगा, तो इस तरह से यह वाले question को करना है, 2 marks का यह भी question था, इसक clock में से, दूसरे clock में जाना है, कितना hand यहाँ पर move करना पड़ेगा, तो यह simple सा question है, इसका answer दे सकते हो, चलिए तो clock वाला है, next question देखते हैं यहाँ पर, third number का, बोला गया, three students are running in 100 meter, meter, race of a school, answer the following question on its basis, तो यहाँ पर आपको उनके बेस पर answer देना, पहला जो question दिया गया है how much distance is there between the Jitendra and Virendra, Jitendra यहाँ पर देख सकते ए रहे, और ए रहे है, यहाँ यहाँ पर ए रहे है, तो एक 60 पर है, 90 पर दोनों को माइनस कर दो, 90 माइनस 60, that is 30 का distance है, इन दोनों के बीच में, तो 30 meter आ जाएगा यहाँ पर पहले में, then second है, how much distance is there between mehendra and Jitendra, तो महें यहाँ पर है, Jitendra कहाँ पर है, यह रहे, तिन दोनों में, एक 60 पर है, एक 50 पर है, तो दोनों 60 माइनस 50, that is 10 meter, तो 10 meter का distance है, आगे है, यहाँ पर आपके पास, बोला गया है कि, how much distance is there mehendra and virendra, mehendra and virendra कितना distance है, तो यह रहे है, महें यह रहे है, यह 90 पर हैं, वो 50 पर है, तो 90 minus 50, that is 40 meter का distance है, next है, how much distance is still remaining to finish the race by virendra, virendra से अभी कितना distance है, तो देख सकते हो, 100 पर है जाके finish होगा, अभी है, 90 पर है, तो 100 minus 90, that is 10 meter भी बाकी है, तो यह आपका 3rd का, यह हो गया, next देखते हैं, यहाँ पर 3rd का B, 3rd का B में बोला गया है, the difference, the different view of two objects are given below, from which will you look like this, right, तो देख सकते हो, यहाँ पर एक computer है, यह water bag है, ठीक है, आप इसको बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, इस तरह से कर सकते हो, आगे है, C में, draw the top view of the following two objects, top view बनाना है, match box का, तो match box का जो top view होगा, कुछ इस तरह से आपको rectangle जैसा बनेगा, metal weight का यहाँ पर top view जब बनाने जाओगे, तो आपको कुछ इस तरह से उसको दिखाए देगा, तो यह metal view का, 5 kg का है, तो 5 kg यहाँ पर ऐसे, right कर दोगे, तो यह इसका top view हो गया, ऐसे बना के, next है आपका यहाँ पर question number 4, बोला गया, how many rupees, count and write, तो कितना रू इसी तरह आगे, 100 की, sorry, 50 की यहाँ पर 4 note है, तो 50, 50, 54 टाइम लेलो, तो that is यह आपका 200 rupees का हो जाएगा, देन आपके पास यहाँ पर 20 rupees की 5 note, तो 20, 25, 10, that is 100 rupees आपके पास हो जाएगा, 12 note है, यहाँ पर आपके पास किसकी है, यहाँ पर 10 rupees का, तो multiply कर दो 120 rupees आपके पास हो ज चलिए यहाँ पर आगे देखते हो, इसका B, 4th का B में बोला गया, क्या देखें, यहाँ पर बोला गया, taking 3 rounds of park below, what will be the, यहाँ पर distance covered, अगर 3 rounds लेते हो, तो सबसे पहले इसका क्या करो, perimeter, that means, यहाँ पर क्या करो, आप 2 into L plus B, that means, यहाँ पर 2 L plus B, that means 500 है, आपका यह length and breadth है 300 है, इसका हो find कर लो, तो 2 into 5 and 3 कितना होगा, 800, 8 to just 1600, इसका आपका perimeter आगया, तो 1600, अब यहाँ पर कितना round बोला गया आप से, 3 round, तो 3 से multiply कर दो, 16, 3 जा, 48, यहाँ पर 00, तो 4,800 आएगा, पूरा distance आप इतना meter कवर करोगे, चलिए next, C में देखते हैं, 4 marks का है, बट आपको कोई भी 2 ही करना है, इसके अंदर, तीनों में बता देता हूँ, तो first है, if a bus can carry 54 children, एक bus है जो इस 54 children को ले जा सकती है, then how many children will be carried by 3 such buses, 3 buses द्वारा कितने children जाएंगे, तो 53 से 1, तो इसको multiply कर दो 3 से, 4,3 जा 12, and 5,3 जा 15, and 1,16, तो 162 students can be carried by 3 such buses, एक तो यह पहले का अंसर आगे, if there are 165 children, then how many children will get the seat, तो अभी आपने इसको multiply किया, 162, ठीक है, बच्चे आ रहे थे, तो 165 यहाँ पर क्या है, students है, तो कितने को seat नहीं मिलेगी, तो इसमें से इसको minus कर दो, देख सकते हो, 3 student बढ़ जाएंगे, जिनको seat नहीं मिलेगी, next है, second number का, if the price of 1 kg paper junk is 14 rupees, then what will the amount from the 32 kg paper junk, तो 1 kg का यहाँ पर है 14, तो 32 kg का कितना होगा, multiply कर दो यहाँ पर, तो 32 multiply by 14, तो 14 2 जा क्या होता है, आपके पास, 28, 8, 2 कहरी, then 14 3 जा, यहाँ पर, 42, 42 में 2 जाएड कर दो, 44, that is 448 आजाएगा, third है, if each child is given 5 chocolate, मालो एक बच्चे को 5 chocolate यहाँ पर मिल रहा है, then how many chocolates are needed to 113, तो 130 student को कितना मिलेगा, multiply, तो 5 में 0 का 0, 5 3 is a 15, 1 carry, 5 1 is a 5 and 1 is 60, that means 650 यहाँ पर, क्या आएगे, chocolates चाहिए 130 student को देने के लिए, next है, मारे पास, आगे, 5 number का question, last question है आपका, जो की 8 marks का है, कोई भी 4 question करना है, 5 question में से, बोलागे इसके अंदर, how many times 500 ml vessel is filled to measure 7 liter of milk, तो 7 है, अगर आपके पास 500 ml का बरतन है, आप उससे 7 liter मापकोगे, तो 1 liter में देखो, 1 liter में आपके 2 times, 1 liter में क्या होता है, दो बार आप measure करोगे 500 वाले से, तो यहाँ पे 2, देखो, 1 liter अगर measure करना है, तो 2 बार आपको 500 से, then आपको 7 liter measure करना हो, तो कितना 14 time आपको 500 ml वाले से measure करना पड़ेगा, next है, second, bucket hold 8 liter of water, then how many times should the water filled 400 ml measuring vessel is emptied in the bucket to fill completely, देखो, 8 liter का आपके पास याप याप बकट मालो, एक बकट में 8 liter water आता है, अब suppose क्या करते हो, कितना time आप वहाँ पे वाटर को फिल करोगे, 400 वाले यहाँ पे बरतन से, तो देखो, आपको 8, इसको क्या करना है, 8,000 बना देना है, क्योंकि ml में convert कर दो, divide कर दो 400 ml से, तो 0 से 0 एक कट गया है, तो यहाँ पे कर दो 4, 2, 8, that is 20, तो 20 आपको यहाँ पे time fill करना पड़ेगा, ठीक है, तो next है, आपका third number का, यहाँ पे 1000 bricks, यहाँ पे cost 5000 rupees, then what is the cost of 350 such boxes, यहाँ पे bricks, तो 1000 का आपको price दिए गया है 5000 rupees, तो यहाँ पे आपके पास 350 हो, तो कितना होगा question mark, इसका इसके साथ multiply 5000, multiply by 350 divided by 1000, तो यह देखो 1000 एक 5 से कट गया, तो that means एक 5 आया, यहाँ पे 350, तो 5 into 350 यहाँ पे कर दो, तो 5 में 0 का 0, 5, 5, 25, 2 carry, 5, 3, 15 and 1, 2, 17, तो 750 आपका यहाँ पे आजाएगा, ठीक है 17,000, आप वहाँ पे multiply कर ले ना, फिर से, तो यह आपका होगया, next आगे हम देखते हैं, ठीक है बराबर है, जितना था, 1750, next है आपका question number 4, if the rate of 1 kg iron junk is 25, 1 kg का है 25 rupees, then बोला गया हमें, यहाँ पे 65 kg का कितना होगा, तो 65 है रहा, multiply कर दो दो दोनों को, तो 65 multiply by 25, इन दोनों को multiply कर दो, जो अंसर आएगा हुआ ही आपका है, यहाँ पे हो जाएगा, next है आपका 5 number का, how many buses having length 6 cm can stand in a line on the 408 meter of long breeze, तो 6 meter का यहाँ पे जमाल लो एक जो बस है, उसका length है 6 meter, अब यहाँ पे 408 meter पे कितने breeze पे कितने बसे यहाँ पे आपाएंगी, तो 408 को 6 से डिवाइड कर दो, यहाँ पे, आपके, यहाँ पे 66, यहाँ पे क्या आ जाएगा 4, तो यहाँ पे 48 हो गया, ठीक है, 68 जा, 48 हो जाएगा, तो टोटल 68 buses can be, यहाँ पे आ सकती है, लाइन पे, can be stand in a line on a 408 long breeze, ओके श्टुटेंट, तो यहाँ पे हमारा यह paper इसी के साथ complete होता है, तो आप इसका practice कीजिए, और exam दीजिए, thank you very much, चैनल को subscribe कीजिए, like कीजिए, comment कीजिए, and share करते रहें यह video को,